ये हैं मनोहर भाई अपने पिता से विरासत में मिले इस हुटल को बड़े प्यार से चलाते आ रहे हैं वैसे तो शेहर में कैफे कल्चर खूल उबर रहा है पर इनकी मावा कचोडी की खुशबू आज भी सबको इसी हुटल में खीचलाती है तभी तो किसी भी सुभा लोग आपको यहां अकबार पढ़ते चाय की चुस्की पे चल्चा करते तो कुछ दिवार पे टंगे शीशे को देखते हुए आफिस जाने से पहले वो आखरी कंगी करते नजर आते हैं मगर किस्मत और वक्त की मार हमारे मनुहर भाई पर कुछ ऐसी पड़ी कि अपनी बीवी के इलाज के लिए अपना होटेल गिर्वी रखना पड़ और किस्ते ना चुकाने की बज़े से होटेल के बाहर बैंक वालों ने दिवाली से कुछ दिन पहले ही फॉर सेल का बोड लगा दिये अब तो खरीदार भी आने लगे थे खेर बिक्ती दुकान की चिंता दबाए मनुहर भाई आज बड़े उच्छ थे भाई दिवाली का दिन था और थाली बस खास महमानों के लिए सजने वाली थी तो बस वो बड़ा पोत निकाला जो जितना पुराना हुआ था उतना ही स्वात देता गया और सारे पकवान खुद ही पकाए अब बस उन खास महमानों का इंतजार है ङए आपि और निकर्ण तर पार्टी अंदर है आप जी आने में तखिक्त नहीं है शुक्रिया मनोहर मैं भाई मेर्वानी मर्भानी अगले साल इन बच्चों के दिवाली खोड़े न अगले साल दिवाली घर पर मन जाए आपाइए सही कहा मनोहर भाई में दावत घर पे ही होगी क्योंकि दुगान तो अपनी पहचान हो रही थी अरे यह बोड उतार क्यों रहा है लेकिन अरे भाई साफ लो मालिक आगे अब मालिक से बात कीजिए प्लीज सर नमस्कार आज दिवाली की शाम है अंदर बच्चे बैठे हुए हैं तो अगर आप महरवानी करकेश बोड को कल उतर वालें सर प्लीज रिक्वेस्टे सर मनोर काका मैंने सोचा की दिवाली की दिन अगर एक नया बोड लग जाए तो आपको जादा खुशी मिलेगे गुडु गुडु नहीं काका दॉक्टर कुंशन नेकी की रोशनी जो जग में तू जलाएगा नेकी की रोशनी जो जग में तू जलाएगा अंधेरा फिर कभी तुझे चून पाएगा आजेरा पिलिक तभी तुझे छूना पाया। Kindness resides in all of us. We just have to find it for others. Spreading kindness since 1995 by providing quality medicines at affordable prices.